ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। पहले से हम कहा करते थे कि जितने भी घोटाले हुए हैं उसके पीछे मरकज़ी हुकूमत का हाथ है, मोदी हुकूमत का हाथ है। जो भी मल्या है, संदीप झुनझुनवाला है, मेहुल चौकसी है, विजय माल्या है, तमाम। लेकिन अगर हम इनसे सवाल करते हैं, सत्ता से सवाल करते हैं, तो लोग कहते हैं कि नहीं नहीं, ये तो ये ऐसा न्यूज़ चैनल है जो हमेशा मोदी की मुखालफत करता है। पहले से ही कहते आरहे थे कि जो भी बैंकों के घोटाले भारत में हुए हैं इसके पीछे मोदी सरकार है। पर भारत में तो सभी गलत कामों के लिए हाथ वाली यानी कि कांग्रेस पार्टी को जिम्मेदार करार दिया जाता है। अपनी जिम्मेदारी से किनारा करना यह पहले से ही आदत है। एक बार फिर यह बात सामने आयी कि तक़रीबन पचास से भी ज़्यादा बैंकों को डुबोने वाले वालों मोदी हुकूमत ने उनके कर्जे को माफ़ कर दिया है। आखिर क्या वजह है कि मोदी हुकूमत ने इन्हें आसानी से बख्श दिया? जब चोरी का माल आधा आधा बांटा जाता है तो एक दूसरे को माफ़ भी किया जाता है। इस तरह से लोगों को लगना मुमकिन है, तभी तो कांग्रेस सदर राहुल गांधी ने कहा, जब मैंने संसद में कहा था मोदी हुकूमत चोरों को फरार राह इख्तियार करने दे रही है, तब तो जब मैंने पूछा बताया नहीं गया। जब अब भारत की मईशत तकरीबन डूब चुकी है तो हजारों करोड़ रुपए लेकर भागने वालों को क्यों हुकूमत मेहरबानी कर रही है? पर यह भी सच है कि अगर प्रधानमंत्री इसकी वजह जो भी बताएंगे इस देश की जनता खामोशी से मान लेगी। वैसे तो हुकूमत से सवाल कोई पूछने वाला तो है भी नहीं, कोई विपक्ष भी नहीं है। गैर अगर सवाल पूछोगे तो जवाब आएगा क्या तुम देश हित में नहीं हो? अब जब देश पूरा कोरोना से लड़ रहा है तुम्हें पचास बैंक के लुटेरों की पड़ी है, जो भी हो तुम देशद्रोही हो, तुम्हें देश की कोई फिक्र नहीं। इस तरह के जवाब यहाँ की आवाम देती रहेगी या तो फिर हुकूमत हमें देती रहेगी। देश के अवाम को सोचने पर मजबूर करने वाला फैसला है। क्या तकरीबन सत्तर हजार करोड़ रुपए की माफी किस बिना पर दी गई? तो यह वाज़ेह रहे कि जो यदि हुकूमत तमाम बैंकों को डुबाने वालों को बचा रही है, क्या इन्हें माफ करने से पहले हुकूमत को इसका भी ख्याल रहा कि यह पैसा भारत के तमाम देशवासियों का है? अब जब कर्जा ही लिया है तो इन्हें देश में लाकर क्या करोगे? क्या एक और बैंक लूटने के लिए इन्हें आजाद छोड़ दोगे? इसमें तो सभी बड़े देशभक्त लोग हैं, हमेशा भगवा पहनकर स्वदेशी का जप करने वाले।
बाबा रामदेव भी इस फहरिस्त में है। मशहूर लिकर किंग विजय माल्या का भी कर्जा माफ़ कर दिया गया। आरटीआई के तहत पूछे गए इत्तलात जब हासिल हुए तो घोटालों पर भी घोटाले हुए, इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल होता जा रहा है। रिजर्व बैंक ने सिर्फ राइट ऑफ किए हुए रकम की तफसीलात, अगर कर्ज वसूल किए जाने की रकम का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता, यह बहुत बड़ी रकम है, ऐसा बैंक माहिरीन का कहना है। इन्होंने यह भी कहा है कि सरासर बैंक में पैसे रखने वाले खातेदार जो इस देश के शहरी है, इनकी सरेआम लूट है। यह हासिल इत्तला के मुताबिक आरटीआई के मातहत इत्तला हासिल करने के लिए यानी जानकारी हासिल करने के लिए साकेत गोखले नामी अफसर ने अर्जी दाखिल की, जिसमें उन्होंने मुल्क के सबसे बड़े पचास जिन्होंने खुद दिवालिया का ऐलान किया हो, इनकी फहरिस्त दे दे। जब इत्तला हासिल हुई तो चौंकाने वाली थी। तकरीबन सत्तर हजार करोड़ रुपए का कर्जा राइट ऑफ किया गया था, जिसमें बड़े पैमाने पर आईटी, सोने चांदी के व्यापारी, दवा, आयुर्वेद की कंपनियां निकली। कांग्रेस सदर राहुल गांधी ने 16 फरवरी को संसद में देश में विलफुल डिफॉल्टर की फहरिस्त मांगी थी, पर निर्मला सीतारामन और अनुराग ठाकुर ने जानकारी आम करने से मना किया था। पर आरटीआई के मातहत साकेत गोखले ने जानकारी मांगी, जिसकी जानकारी हुकूमत ने देने से मना किया था। उसी जानकारी को रिजर्व बैंक ने 24 अप्रैल को जवाब देते हुए तफसीलात पेश की। इन तमाम देशभक्त कारोबारियों का कर्जा 30 सितंबर 19 को माफ करने की कबूली रिजर्व बैंक ने दी है। क्या इस देश की जनता और खासकर अंधभक्त सवाल करने की हिम्मत करेंगे कि जिन्होंने देश के अवाम के ऐसो पैसों को चूना लगाया, इसका हक किसने दिया था? और यदि सरकार ने किस किसके कहने पर हजारों लाखों करोड़ का कर्जा किसे पूछकर माफ किया था? सत्ता से सवाल पूछने वाला कोई है कि नहीं? अगर आज हम सत्ता से सवाल करने की हिम्मत नहीं रखते, इसका मतलब इस देश का लोकतंत्र खत्म हो चुका है, जिनमें बाबा रामदेव, मेहुल चौकसी, जतिन मेहता, संदीप झुंझुनवाला, कोठारी ब्रदर्स, विजय मल्या, यह साफ जाहिर होता है कि मरकजी हुकूमत का इसमें जरूर दखल है, तभी तो इतने बड़े घोटाले हो रहे हैं। अगर सवाल पूछोगे तो तुम्हें देशद्रोही साबित किया जाएगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।